नमस्कार दोस्तों स्वागरे अब सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज कि इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने अगर दोस्तों कि आपको यह प्रॉलियो को आँ तक बने रही है जो भी आपको स्वालिशन बतांगा आपको फॉलो करना है problem आपका definitely solve हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले अगर अगर अपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करें और अगर आप online पेसा कमाना चाते हैं तो video description पर link मिल जाएगा चलिए दोस्तो आज के इस video को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर आपको सबसे पहला चीज उस एप को अपडेट करना है ठीक है ओके तो just for example यहां पर कोई application हम ले लेते हैं मान लेजिए आपके snapchat permission पर एर्र आ रहा है तो आपको वह एप सर्च करना है एंडेंट उस एप को यहां पर अपडेट पर क्लिक करके स्क्रोल डाउन कीजे एप के अंदर पर जाएए दुबारा से स्क्रोल डाउन कीजे और आपके जो एप है उसको find out कीजे हमने snapchat के example यूज किया है तो हम उसी को search करेंगे ठीक है तो snapchat पर जाना है storage option पर क्लिक करना है clear data पर क्लिक करना है तो दोस्तों आप जो है अपने device को restart करें permission को allow कीजे चेक कीजे solve हो जागा problem ठीक है इस तरीके से दोस्तों आप अपने problem को fix कर सकते हैं और दोस्तों यहाँ पर आए मैं आपको बता रहता है पर्मिशन एलाओ के से करना है तो यहाँ पर दोस्तों आए हम जाते दुबारा से स्नेपचेर पर तो clear data करने के बाद दोस्तों पर्मिशन के option यहाँ पर मिल जाएगा तो call locks पर जाना है allow करना है camera option पर जाना है allow करना है ठीक है इस तरीके से एक एक करके आपको सारे permissions allow कर देना है बस इतना ही करना है और आपके issue completely fixed हो जाएगा by any chance अगर आपको दुबारा से प्रॉब्लम आते तो एपको रिइंस्टॉल कर लिजेगा अनिस्टॉल करके रिइंस्टॉल करें सारे साथ मोबाइल सोफ़ेर को यहाँ पर अपडेट करें ठीक है